नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार बारहट, सहायक आचार्य संस्कृत राजकीय महाविद्यालय नवलगढ़ के यूट्यूब चैनल पर सभी छात्रों का स्वागत करता हूँ। संस्कृत साहित्य स्नातक प्रथम वर्ष में चलने वाले स्वप्न वासवदत्तम नाटक के संदर्भ में हम आज परिचर्चा करेंगे। स्वप्न वासवदत्तम नाटक महाकवि भास विरचित प्रसिद्ध नाटक है। स्वप्न वासवदत्तम नाटक की विषय वस्तु में प्रवेश से पूर्व हम भास के विषय में कुछ जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, जो कि सामान्य प्रश्नों, टिप्पणियों एवं भास से संबंधित जो भी प्रष्टव्य बिंदु बनते हैं उनके दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। काव्य को मुख्य रूप से हम दो विभेदों में बांटते हैं, एक श्रव्य काव्य और एक दृश्य काव्य। श्रव्य काव्य को मात्र सुना या पढ़ा जाता है, किंतु दृश्य काव्य को रंगमंच पर अभिनीत करके दिखाया जाता है, तो दृष्टा उसको देखकर रस का आस्वादन करता है। तो दृश्य काव्य परंपरा में भास का स्थान है वो महत्वपूर्ण है। महाकवि भास के समय के विषय में हम परिचर्चा करते हैं। यद्यपि दुर्भाग्य की बात है कि संस्कृत के सभी कवियों ने स्वयं अपने विषय में या तो नहीं लिखा है या बहुत कम कवियों ने ऐसी जानकारी अपने विषय में प्रदान की है। हम केवल अन्य प्रमाणों और परवर्ती रचनाओं में उनका उल्लेख होने और उनका भाषाशास्त्रीय अध्ययन करके उनके स्थिति के विषय में आकलन करते हैं, विद्वान अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। इसी प्रकार जो भास का समय है उसको भी हम अध्ययन करते हैं तो प्रायः विद्वान भास का समय है वो ईसा पूर्व चतुर्थ शताब्दी के आसपास मानते हैं। ईसा पूर्व चतुर्थ सदी जो भास का समय माना गया है उसके विषय में कुछ जो तर्क है, जो प्रमाण है, जो अध्ययन करने से निष्कर्ष निकलते हैं वो इस प्रकार है कि महाकवि कालिदास ने मालविकाग्निमित्रम में भास का उल्लेख किया है, तो उससे यह सिद्ध होता है कि कालिदास से भास है वो पहले हो चुके थे। और कालिदास के समय के विषय में हम ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में जो उज्जैनी के राजा विक्रमादित्य थे, उनके समय हम कालिदास को नवरत्नों में मानते हैं। तो इससे इतना सिद्ध हो जाता है कि कालिदास से पूर्व भास हो चुके थे, तो निश्चय ही उनका समय ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी से पहले रहा होगा। दूसरा जो मत है कि भास के जो रूपक है उनका अध्ययन करने पर मौर्य युग का हमें चित्रण प्राप्त होता है। जिन राजाओं के विषय में उन्होंने उल्लेख किया है, जिन वंशों का उल्लेख किया है, वो मौर्य युग से वो व्यवस्था साम्य खाती है। चंद्रगुप्त मौर्य का और भास के रूपकों का परस्पर संबंध है, जिससे यह सिद्ध हो जाता है कि भाई भास है वो मौर्य युग था, मगध का विस्तार और मगध की उत्पत्ति हम पढ़ते हैं इतिहास में, तो उस समय तक भास हो चुके थे, उससे पूर्व हो चुके थे। तो इससे भी यह पुष्ट होता है कि भास ईसा पूर्व तृतीय चतुर्थी शताब्दी तक उनका समय रहा होगा। एक तीसरा बिंदु, भास ने अपने जो रूपकों में जो वर्णन किया है, जो उनके रूपकों की रूपरेखा है, निर्माण की शैली है, वो भरत मुनि के नाट्यशास्त्र से अनुप्रमाणित नहीं है। कुछ बातों में भरत मुनि के नाट्यशास्त्र की व्यवस्थाओं का पालन वहाँ पर नहीं किया गया है। उससे भी यह सिद्ध होता है कि जो भास है वो भरत मुनि से पहले हुए होंगे, क्योंकि आगामी नाटककारों ने अपने जो दृश्य काव्य है, जो रंगमंच पर अभिनीत किए जाते थे, वो प्रायः भरत मुनि के नाट्यशास्त्र के अनुरूप ही उनकी रचना की है। वैसा ही वर्णन हमें उनमें प्राप्त होता है। लेकिन जो भास के रूपक है वो नाट्यशास्त्र से बाध्य नहीं है, तो निश्चय ही भास नाट्यशास्त्र की रचना से पूर्व हो चुके थे। एक अन्य जो प्रमाण है, जो शूद्रक का मृच्छकटिकम प्रकरण ग्रंथ है, उस पर चारुदत्त, जो भास का चारुदत्त रूपक है, उसका प्रभाव स्पष्ट रूप से परिलक्षित होता है। यह भी यह सिद्ध करता है कि भास का समय मृच्छकटिकम के रचयिता शूद्रक से पूर्व था। इन सभी प्रमाणों को मद्देनजर रखते हुए हम इस निष्कर्ष पर निकलते हैं कि भास ईसा पूर्व चतुर्थ शती में हो चुके थे और उनका समय हम प्राप्त निष्कर्षों के आधार पर ईसा पूर्व चतुर्थ शताब्दी मान सकते हैं। इस प्रकार छात्र यदि उनके समय और कृतित्व के विषय में पूछा जाए तो इन तर्कों का प्रयोग करते हुए अपना वर्णन प्रस्तुत कर सकते हैं।
आगे जो भास की रचनाएँ हैं, कृतित्व है, उसमें जो पूछी जाती है तो भास के कुल तेरह रूपक है। रूपक का यहाँ अभिप्राय दृश्य काव्य से है, जिसका नाटक भी एक भेद होता है। रूपक दस प्रकार के होते हैं, जिनमें नाटक प्रमुख होता है, प्रकरण इत्यादि भी रूपक के भेद है, लेकिन सभी रूपकों में समानता है कि वो सारे के सारे दृश्य काव्य होते हैं। तो भास ने तेरह रूपकों की रचना की, जिनको हम उपजीव्यता या जिस ग्रंथ को आधार बनाकर वे रूपक लिखे गए, उस आधार पर हम उनमें विभेद कर सकते हैं। तो भास के प्रथम दो रूपक है, वो रामायण के आधार पर लिखे गए। उनका उपजीव्य स्रोत ग्रंथ है, वो रामायण है। रामायण से कथानक लेकर उनकी रचना की गई। पहला रूपक प्रतिमा है, यह रामायण आधारित है, इसमें सात अंक है। राम के वनगमन से लेकर रावण वध तक की घटना का वर्णन प्रतिमा नाटक में है। इसमें राम के वंश की प्रतिमाएँ बनाने पर इसका नामकरण है, वो प्रतिमा रखा गया। दूसरा अभिषेक है, यह भी नाटक श्रेणी का है, इसमें छह अंक है, इसका भी स्रोत रामायण है। इसमें राम के राज्याभिषेक की घटना को ये आधार बनाकर रखा गया, उसी आधार पर इसका नामकरण अभिषेक है। इस प्रकार ये दो रूपक है, वे रामायण पर आधारित है। इसके उपरांत जो तीसरा उनका रूपक है वो बाल चरित्र है, इसमें पाँच अंक है। यह महाभारत के कथानक से इसका कथानक लिया गया है। कृष्ण के बाल चरित्र का वर्णन इस बाल चरित्र रूपक में है। चौथा रूपक दूत घटोत्कच है, यह एकांकी है। एकांकी का अर्थ जिसमें एक ही अंक हो। इसमें घटोत्कच को दूत बनाकर भेजे जाने की घटना का वर्णन है और उसी के आधार पर ग्रंथ का नामकरण है। दूतवाक्य पांचवा रूपक है, यह भी एक अंक का है। कृष्ण को दूत बनाकर भेजने की घटना का वर्णन है, उसी के आधार पर दूतवाक्य नामकरण है। छठवां रूपक है वो करणभार है, इसका कथानक भी महाभारत से लिया गया है। इसमें भी एक अंक है, यह भी एकांकी है। करणभार में जो महाभारत के पात्र कर्ण है उनका वर्णन है और उनको जो कवच कुंडल प्राप्त थे वो वापस किसी के द्वारा मांग लिए जाते हैं, इस घटना का वर्णन है।
सातवां रूपक मध्यम व्यायोग है। यह व्यायोग श्रेणी का रूपक काव्य है। मध्यम व्यायोग में भी एक अंक है। पांडवों में जो मध्यम पांडव था भीम, उसका मुख्य रूप से इसमें वर्णन किया गया है और मध्यम शब्द उस भीम को यहाँ व्यंजित करता है, इसीलिए इसका नाम मध्यम व्यायोग पड़ा। पंचरात्रम आठवां जो रूपक है उसमें तीन अंक है। इसका कथानक भी महाभारत से उद्धृत है। पंचरात्रम पांच रात्रियों में पांडवों को जो खोजने की प्रतिज्ञा जो लेता है दुर्योधन और द्रोणाचार्य को उनको उस प्रतिज्ञा के आधार पर आधा राज्य की जो बात कहता है उसका वर्णन है वो पंचरात्रम में है। और उसी पंचरा पांच रात्रियों में जो पांडव है वो अज्ञातवास में रहते हैं। नोवा जो रूपक है वो उरु भंग है, यह भी एक अंक का रूपक है। इसमें जो द्रौपदी का अपमान जब दुर्योधन करता है तो वो एक प्रतिज्ञा करती है कि मैं दुर्योधन की जंघों के रक्त से मेरे जो केस है उनको संवारूंगी। तो भीम है उसकी उस प्रतिज्ञा की पूर्ति के लिए दुर्योधन की जंघों को विदीर्ण करता है। इसी घटना को आधार बनाकर यह रूपक लिखा गया और इसी आधार पर इसका नामकरण पड़ा। इस प्रकार ये जो अभी प्रदर्शित हो रहे हैं ये सारे के सारे रूपक है वो महाभारत पर आधारित है। इनके बाद जो चार अन्य रूपक शेष है वो कवि की कल्पना पर आधारित है। इनमें दसवां रूपक है प्रतिज्ञा योगंधरायण, इसके छह अंक हैं और इसमें आमात्य जो योगंधरायण है उदयन का जो मंत्री होता है उसके द्वारा जो ली गई प्रतिज्ञा है उसका वर्णन है और उसी के आधार पर ग्रंथ का नामकरण है। ग्यारहवें क्रम का रूपक हमारे स्वप्न वासवदत्तम है जो हमारे पाठ्यक्रम में संकलित है और भास का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नाटक है। इसमें छह अंक है, मुख्य रस है वो श्रृंगार है। ग्रंथ का नामकरण स्वप्न वासवदत्तम इसलिए रखा गया कि ग्रंथ के नायक जो उदयन है उनको जो अपनी पत्नी वासवदत्ता है वो स्वप्न में दिखाई देती है और स्वप्न में दिखाई देने के बाद पूरा का पूरा उनको पुनर्स्मरण होता है।
इसी आधार पर ग्रंथ का नामकरण है, वो स्वप्नवासवदत्तम रखा गया है। बारहवां रूपक है चारुदत्त, यह भी कल्पना आधारित है, इसमें चार अंक हैं। दरिद्र चारुदत्त और गणिका वसंत सेना की प्रणय कथा का वर्णन इस रूपक में है। इसी रूपक को आधार बनाकर आगे शूद्रक ने मृच्छकटिकम प्रकरण ग्रंथ की रचना की, जो कि एक प्रसिद्ध दृश्य काव्य है। तेरहवां जो रूपक है अविमारक है, इसमें भी छह अंक है। यहाँ पर जो राजकुमार अविमारक और जो कुरंगी है राजकुमारी, उन दोनों की प्रणय कथा है, उसका इसमें वर्णन है। कुरंगी है वो कुंती भोज की कन्या है और अविमारक है वो विष्णु सेन का ही नाम है। इन दोनों के परस्पर प्रेम का जो वर्णन है इस अविमारक रूपक में किया गया है। इस प्रकार प्रदर्शित इस पीडीएफ या जो प्रदर्शित हो रहा आपको ए फोर साइज में, उसमें हमने भास के समय के विषय में और भास की जो तेरह रचनाएँ हैं, त्रयोदश रूपक है, उनका संक्षेप में हमने वर्णन समझा। प्रश्नों, टिप्पणियों एवं प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण अंश हैं और हमारे जो शेखावाटी विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में स्वप्न वासव दत्तम चलता है, उसके भूमिका में अथवा जो प्रश्न पूछे जाते हैं वहाँ भी भास का स्थितिकाल, व्यक्तित्व और कृतित्व से संबंधित प्रश्न प्रष्टव्य है और छोटी टिप्पणियाँ पूछी जाए तो भी किसी नाटक के विषय में उसका उपजीव्य क्या है, कितने अंक है, इस विषय में क्या उसका वर्ण्य विषय है, संक्षेप में ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। छात्र इनको अच्छे प्रकार से तैयार करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।